हेलो स्टूडेंट, मैं शिवानी सोलन आपका वेलकम करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल ssc bullet पर। सो, आज हम इस क्लास के अंदर डिस्कस करने वाले हैं क्लोज टेस्ट को। सो, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको क्लोज टेस्ट में बहुत प्रॉब्लम होती है, उन्हीं के लिए ये क्लासेस हैं ताकि वो बच्चे कम से कम टाइम में सही आंसर्स दे सके क्लोज टेस्ट के। और रेगुलर आप बच्चे क्लासेस मेरी ज़रूर लेते रहे ssc bullet पे। चलेगा, आज की जो क्लास है जिसके अंदर मैं सीपीओ मेंस के क्लोज टेस्ट को डिस्कस करने वाली हूँ, क्योंकि मेंस है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको <clears throat> मेंस देने वाले हैं और उनको क्लोज टेस्ट में बहुत प्रॉब्लम आती है, क्योंकि मेंस के अंदर मिनिमम तीन से चार पैराग्राफ तो आपको क्लोज टेस्ट के मिलेंगे अगर आप सीपीओ मेंस देने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, all the children dash quite excited when their teacher said they should organize the show on their own. अगर आपको टीचर ये कह दे कि आपको खुद ऑर्गेनाइज करना है अपने आप चीजों को, तो ऐसे केस में स्टूडेंट डेफिनेटली एक्साइटेड होंगे ही होंगे, बहुत ज्यादा एक्साइटेड होंगे जब टीचर उनसे ये कह दे कि आपको खुद ही करना चाहिए इस शो को ऑर्गेनाइज। ठीक है, अब आपको चेक करना है इसमें ऑल द चिल्ड्रन के बाद आप किस वर्ब का यूज करेंगे, बी का, वर का, वॉज या फिर विल। देखो क्लोज टेस्ट में मैं बात करूं बच्चों, अगर फाइव क्वेश्चंस आपके क्लोज टेस्ट के एग्जाम में आते हैं तो आप बच्चे ध्यान रखेंगे एक से दो क्वेश्चन सीधा सीधा आपका टेंस बेस्ड आता है, जिसमें आपसे पूछी जाती है फॉर्म ऑफ वर्ब, कि वर्ब की बच्चों कौन सी फॉर्म को आपको फिल करना है। ठीक है, तो पहले आप बच्चे कोशिश करो, ट्राई करो इसको करने की कि आपके अकॉर्डिंग हमें किस वर्ब को यहाँ पर फिल करना चाहिए। बी की फर्स्ट फॉर्म को, वर बी की सेकेंड फॉर्म पास्ट फॉर्म को, फिर या वॉज सिंगुलर को, या फिर विल या फ्यूचर की फॉर्म को यूज करना चाहिए। अब इसके लिए अब आंसर्स आ रहे होंगे आप बच्चों के, चलेगा, बहुत ही अच्छे बच्चे। अब देखो इसके लिए आपको सिर्फ इस लाइन को पढ़कर आप आंसर नहीं दे सकते, इसके लिए आपको पैराग्राफ का टेंस जरूर चेक करना पड़ेगा और वो उसी के जस्ट नीचे वाली लाइन में आ जाओ, यहाँ पे एश्योर्ड लिखा हुआ है, एश्योर्ड वर्ड लिखा हुआ है, तो यहाँ पर एश्योर में क्या लग रहा है, डी, ये डी बता रहा है आपकी वर्ब की सेकेंड फॉर्म, और सेकेंड फॉर्म का मतलब होता है बच्चों पास्ट टेंस। सेकेंड फॉर्म का मतलब क्या होता है, पास्ट टेंस। सेकेंड फॉर्म का मतलब किससे होता है, पास्ट टेंस से। तो बस आपको ध्यान रखना है कि विल आपके फ्यूचर और बी आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये फर्स्ट फॉर्म प्रेजेंट और विल आपके फ्यूचर। जिन स्टूडेंट ने अभी चीजें स्टार्ट की हैं तैयारी करना 2024 के लिए, वो इन क्लासेस को जरूर ले कि किस तरह से आप क्लोज टेस्ट में एक अच्छा स्कोर ला सकते हैं और 100% एक्यूरेसी के साथ। तो आपने यहाँ पर चेक करना है वर या वॉज, इसको जो डिसाइड करेगा वो आपका चिल्ड्रन करेगा। चाइल्ड मतलब एक बच्चा, चिल्ड्रन मतलब बच्चे। तो यहाँ पर जैसे ही सब्जेक्ट आप प्लूरल देखोगे तो आपको वो भी कैसी चाहिए, प्लूरल चाहिए, तो इसीलिए आपका जो करेक्ट आंसर ऑप्शन होगा वो वर हो जाएगा। इतना क्लियर है सभी को? चलो आई होप सभी का वर ही आंसर होगा। चलो नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट ब्लैंक में लगाओ जरा प्रोनाउन का किस केस को यूज करेंगे आप बच्चे। ही एश्योर्ड, एश्योर का मतलब समझते हो ना, जब कोई व्यक्ति आपको भरोसा दिलवा रहा है चीजों पे, ठीक है, विश्वास दिलाने की बात कर रहा है कि ठीक है जैसा उसने बोला है ऐसा हो जाएगा। He assured dash that the principal would give them the financial assistance necessary for dash, कि प्रिंसिपल उनको आर्थिक तौर पे भी क्या करेगा, उनको सपोर्ट करेगा, इस चीज का वो भरोसा दिलवाने का काम कर रहा है। कौन दिलवाने का काम कर रहा है? जो उनके टीचर ने उनसे कहा कि उन्हें खुद अपने शो को ऑर्गेनाइज करना चाहिए अपने आप, वो व्यक्ति उनको भरोसा दिलवाने का काम कर रहा है। तो देखो जरा किनको दिलवा रहा है, अब आपको चेक करना है कौन सा केस प्रोनाउन का यूज होगा। चलेगा, बहुत ही अच्छे बच्चे, बिल्कुल सही है। देखो अगर मैं यहाँ पर बात करूं चिल्ड्रन के लिए, तो चिल्ड्रन की बात हो रही है, अब भरोसा दिलवाने का काम टीचर कर रहा है तो टीचर के लिए ही है। और वो भरोसा किसको दिलवा रहे हैं? बच्चों को दिलवा रहे हैं, तो बच्चा नहीं है बच्चे हैं, ठीक है। तो बस ये ध्यान रखना है कि एश्योर आपकी वर्ब है और वर्ब के बाद हम हमेशा ऑब्जेक्टिव का यूज करेंगे और ऑब्जेक्टिव दे के अकॉर्डिंग हमारा जो करेक्ट आंसर ऑप्शन फोर्थ है वो बिल्कुल सही है। जिन स्टूडेंट ने भी इसका आंसर फोर्थ लगाया है उन सभी का बिल्कुल करेक्ट है। बाकी रिमेनिंग ऑप्शंस को आप बच्चे इजीली एलिमिनेट कर सकते हैं। चलेगा, नेक्स्ट आते हैं, एक और क्वेश्चन देखो जरा, थर्ड ब्लैंक के लिए जरा चेक करो क्या होगा। अब उन्होंने बोला है कि principal would give them the financial assistance necessary for dash costumes for the exhibition and sale they were to set up and for any other expenditure to be dash. आपको चेक करना है यहां पर नेसेसरी फॉर डैश, उनके लिए नेसेसरी, किसके लिए नेसेसरी है? तो अगेन चेक करो, आप दे विल का यूज करोगे, देयर का यूज करोगे, दे आर या फिर देयर।
कॉस्ट्यूम्स का मतलब बिल्कुल बहुत ही अच्छे बच्चे, कॉस्ट्यूम्स का मतलब नाउन से है और नाउन से पहले क्या हम they are, there, they will का यूज करेंगे? हम किसका यूज कर सकते हैं? पॉसेसिव एडजेक्टिव, और there is a possessive adjective जिसका यूज हम हमेशा नाउन से पहले करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम पॉसेसिव एडजेक्टिव के बेसिस पे जितने स्टूडेंट इसका आंसर फोर्थ बोल रहे हैं उन सभी का बिल्कुल करेक्ट है, fourth is the correct one. चलो नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा सभी बच्चे क्या होगा। फिफ्थ फोर्थ ब्लैंक के लिए जरा चेक करो, उसने बोला है यहाँ पे कि, uh, फॉर द एग्जीबिशन और sale they were to set up, उनको ये सारी चीजों को लगाना है, and for any other expenditure और अदर जो भी उनके खर्चे होंगे टू बी डैश, वो खर्चे क्या किए जाएँगे, उन खर्चों को क्या किया जाएगा, तो कॉन्कर्ड, डेमर्ड या ब्लर या फिर इनकर्ड। देखो क्या किया जाएगा। ब्लर का मतलब होता है जब कोई चीज आपको साफ दिखाई ना दे, यानी कि जिसको आप बोलते हो धुंधला, बोलते हैं ना चीजें मुझे बहुत ज्यादा क्लियर नहीं है, कैसी हैं, धुंधली सी हैं। डेमर का मतलब होता है जब आपका मन इधर उधर डोल रहा है, मन बोलते हैं ना मन कभी इधर हो रहा है कभी उधर हो रहा है, मन का डामाडोल होना, डामाडोल होना, वहाँ पर हम लोग यूज करते हैं। कॉन्कर मतलब किसी चीज को जीतने की बात हो रही है, तो हम यहाँ पर खर्चों को उठाने की बात कर रहे हैं, तो खर्चों को उठाने के लिए यानी कि व्यय करने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, फोर्थ। चलो नेक्स्ट आते हैं फिफ्थ ब्लैंक के लिए, जरा चेक करो क्या आएगा। On account dash, on account dash the show, on account dash the show. अब ये सारे खर्चे क्यों उठाए जा रहे हैं, उनको क्यों इतना इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है, क्यों इतना फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जा रहा है, सिर्फ शो के कारण, शो के कारण, है ना। तो वेरी गुड, बहुत ही अच्छे बच्चे, जितने भी स्टूडेंट इसका आंसर ऑफ बोल रहे हैं उन सभी का बिल्कुल करेक्ट है। ऑन अकाउंट ऑफ, ये पूरी एक फ्रेज है जिसका मतलब होता है के कारण, किसी भी चीज के कारण के लिए आप यूज करते हो ऑन अकाउंट ऑफ, के कारण, इसको हिंदी में बोलते हैं के कारण, ठीक है। जब किसी भी कारण की बात करेंगे तो आप यूज करेंगे ऑन अकाउंट ऑफ। इतना क्लियर है? चलो नेक्स्ट आते हैं, एक और देखें जरा paragraph. If you don't have a lump sum, ये भी सीपीओ प्री का है 2019 का, वो मेंस का था 2023 का, ये प्रीवियस जो था हमारा 23 का और ये आपके प्री का है, ठीक है। चलो देखो जरा क्या होगा, पढ़ो ध्यान से आप सभी बच्चे। If you don't have a lump sum to invest in a fixed deposit, कभी-कभी ऐसा होता है हमारे पास नहीं होता इतना अमाउंट कि हम फिक्स्ड डिपॉजिट में एफडी में उस पैसे को लगा सके, तो you can dash opt for a long term recurring deposit. तो उस केस में आप इंश्योर करोगे, श्योरली, श्योर या फिर एश्योर करोगे, भरोसा दिलवाने की बात कर रहे हो, या फिर श्योरली श्योर या फिर एंश्योर। एंश्योर का मतलब होता है जब आप किसी भी चीज को सुनिश्चित करने की बात कर रहे हो, ठीक है। तो देखो जरा क्या क्या करोगे भाई, श्योरली आप क्या करोगे, एक लॉन्ग टर्म की वो ऑप्शन को चूज करने की बात करोगे, तो surely is the correct one. चलो नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट सेकंड ब्लैंक के लिए जरा। अब dash the minimum amount of monthly investment is dash. अब आप डिपॉजिट की बात कर रहे हो, when, whenever, where, where for. जहां पर हम बात कर रहे हैं मिनिमम जो अमाउंट होगा मंथली इन्वेस्टमेंट का वो क्या होगा, तो यहाँ पर हम एक बात करें एक प्लेस की जहां पर आप इस काम को अगर करते हो, अगर आप नहीं एक साथ कर सकते तो आप उसको छोटी छोटी मंथली उसमें लेकर आओगे, तो जहां पर आपकी जो मंथली इन्वेस्टमेंट होगी तो that is a case of where. किसका यूज होगा, वेयर का। चलो नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट ब्लैंक के लिए जरा चेक करो, थर्ड ब्लैंक के लिए क्या यूज होगा। अब उसने बोला है कि amount of monthly investment is dash, जो मंथली इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगा वो लो एज रुपीज हंड्रेड, मतलब वो इतना कम होगा, कितना, सिर्फ आपको सौ रुपए वहां पर देने पड़ेंगे मंथली तौर पे, ठीक है। तो लो एज फिर रुपीज लिखा हुआ है, तो देखो आप सौ का यूज करोगे या फिर एज का, टू का या फिर जस्ट का, देखो किसका यूज करोगे। बहुत ध्यान से देखते चलेंगे आप बच्चे, बहुत ही अच्छे बच्चे, टू गुड, बिल्कुल सही है। ये T double O two, remove to, to का यूज होता है T double O two. Low is a positive degree, low कैसी डिग्री है, पॉजिटिव डिग्री है बच्चों, और पॉजिटिव डिग्री के बाद आपको क्या दे रखा है बच्चों, एज। तो पॉजिटिव से पहले भी हम किसका यूज करेंगे, एज का। यही स्ट्रक्चर फॉलो होता है ना इंग्लिश के अंदर, एज पॉजिटिव एज, इतना कम है जितना सौ रुपए है ना, सौ रुपए है, तो यानी कि as is the correct one. जितने भी स्टूडेंट इसका आंसर एज बोल रहे हैं उन सभी का बिल्कुल सही है। चलो फोर्थ ब्लैंक के लिए जरा चेक करो क्या होगा। अगेन फोर्थ ब्लैंक के लिए चेक करना, at the end of the dash you get back the amount invested. अब आपको किस चीज के अंत में जितना भी आपने अमाउंट वहां इन्वेस्ट किया होगा वो आपको वापस मिल जाएगा, वो वापस मिल जाएगा। भाई यही तो होता है इन्वेस्टमेंट का मतलब कि आप इन्वेस्ट कर रहे हो वापस जब मिल जाएगा, किस चीज के एंड पे, टाइम पर, इंटरवल पे, टेन्योर पे या फिर टाइमिंग पे।
भाई जितने समय के लिए आप करवा रहे हो वहां पे डिपॉजिट अमाउंट जितने समय के लिए फिक्स डिपॉजिट कराया जा रहा है, एफडी का मतलब होता है एक हम फिक्स टाइम के लिए करा देते हैं, एक साल, दो साल, छह महीने, तीन साल, जितने टाइम के लिए भी करा रहे हैं, और जैसे ही वो टाइम पीरियड खत्म होगा, जैसे ही वो टाइम पीरियड खत्म होगा, यानी कि कार्यकाल, टेन्योर मतलब होता है कार्यकाल, जैसे ही उसका कार्य खत्म, काल खत्म होगा तो फिर वो हमें वापस पैसा मिल जाता है, ठीक है। At the end of the tenure is the correct one, ठीक है। चलो नेक्स्ट आते हैं, बहुत ही अच्छे बच्चे, नेक्स्ट आते हैं फिफ्थ ब्लैंक के लिए जरा चेक करो क्या आएगा। You get back the amount invested dash with the interest earned on it. आपको वो पैसा वापस तो मिलेगा, बट कैसे वापस मिलेगा? वो आपको अमाउंट के साथ, इंटरेस्ट के साथ मिलेगा, ठीक है, जो उस अमाउंट पर आप कमाओगे। And it is a good way of saving money regularly. ये एक सबसे अच्छा तरीका माना जाता है अपने पैसे को सेव करने का रेगुलर बेसिस पे। अगर आप रेगुलर अपने पैसे को सेव करना चाहते हो तो ये एफडी जो होता है ये सबसे बेस्ट तरीका होता है अपने पैसे को सेव करने का। तो अब आप चेक करो यहाँ पर कि इन्वेस्टेड के साथ आप अमंग यूज करेंगे, अलोंग, बिसाइड्स या फिर एज वेल एज। देखो जरा किसका यूज करेंगे आप बच्चे, बहुत ध्यान से देखेंगे। टू गुड। देखो मैं आप बच्चों से हमेशा एक चीज कहती हूँ कि जब भी आप बच्चे क्लोज टेस्ट करते हो तो क्लोज टेस्ट को करते हुए आप एक चीज जरूर ध्यान रखो, आफ्टर ब्लैंक आपको कौन सी प्रपोजिशन दे रखी है, विद इज अ प्रपोजिशन। अब आपको चेक करना है नीचे गिवन ऑप्शंस में से किसके साथ आप विद का यूज कर सकते हो, बस वही आपके करेक्ट आंसर ऑप्शन को डिसाइड करेगा, ठीक है। हम जितने भी क्लोज टेस्ट कर रहे हैं सब प्रीवियस क्वेश्चन है, इससे आपको दो चीजों का बेनिफिट होगा, एक एग्जाम पैटर्न का पता चलेगा और दूसरा आपका जो तैयारी है वो उसी पैटर्न पे हो रही है जो एग्जाम में क्वेश्चन जिस तरह से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो दोनों चीजें आपकी एक सही डायरेक्शन में होंगी, चलेगा। बहुत ही अच्छे बच्चे। अगर मैं बच्चों विद की बात करूं तो विद का यूज कभी भी एज वेल एज के साथ या बिसाइड के साथ या अमंग के साथ नहीं होता। अलोंग विद पूरा एक साथ यूज होता है, के साथ, के साथ के लिए हम लोग पूरा एक साथ क्या यूज करते हैं बच्चों, अलोंग विद। क्या यूज करते हैं बच्चों, अलोंग विद, ठीक है। तो यहां पर जो करेक्ट आएगा विद के साथ वो आपका अलोंग आएगा। Along with is a correct uses, ठीक है। एक कंजंक्शन है जो दो चीजों को जोड़ने का काम करता है, तो ये कहीं ना कहीं एक बेस्ट इन्वेस्टमेंट होता है, ठीक है, जिसके अंदर आप इंटरेस्ट भी कमाते हो और एक अच्छा तरीका है पैसे को सेव करने का रेगुलर बेसिस पे। चलो एक और पैराग्राफ देखेंगे, बड़ा इंटरेस्टिंग पैराग्राफ था लास्ट। चलो एक और देखो जरा सभी बच्चे। After coffee had been served in different sized cups and mugs, the chief rose dash his place at the head of the table. आपको चेक करना है यहाँ पर आप किस प्रीपोजिशन को यूज करोगे, ठीक है। देखो जरा कौन सी प्रीपोजिशन यूज होगी।
जैसे ही कॉफी मतलब कॉफी बटने के बाद, कॉफी बांटी गई, सर्व कर दी गई, भाई सर्व करना मतलब दे दी गई ना सबको, डिफरेंट साइज के कप में, मग्स में, फिर रोज मतलब चीफ उठे कहाँ से, his place at the head of the table. जो प्लेस कौन सी है जहां पर हेड बैठता है, उस टेबल से उठे ना, तो यहां पर देखो कौन सी प्रेपोजिशन आएगी, before his place, to, on, into या फिर फ्रॉम। कौन सी प्रेपोजिशन का यूज करेंगे आप बच्चे, बहुत ध्यान से देखेंगे, चलेगा। बहुत ही अच्छे बच्चे, टू गुड। जितने भी स्टूडेंट इसका आंसर फ्रॉम बोल रहे हैं उन सभी का बिल्कुल करेक्ट है, from is the correct one. वो अपनी टेबल से उठे यानी कि from is the correct one. चलो नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो सेकंड ब्लैंक के लिए। अगेन ये सीपीयू प्री का ही है paragraph. At the head of the table dash a speech of welcome. अब मेक, टू मेक, मेड या फिर मेक्स, किस वर्ब को यूज करोगे? आगे टेंस बेस्ड क्वेश्चन, कौन से उसका यूज होगा? ये क्वेश्चन आपके एडवांस वर्ब से है बच्चों, ये क्वेश्चन आपके एडवांस वर्ब से है। एस और ई एस सेकेंड फॉर्म और मेक वहां यूज होगी जहां सब्जेक्ट होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर at the head of the table किस लिए, किस काम की बात हो रही है, टू मेक, इन्फिनेटिव का केस यूज होगा, ठीक है। तो जितने स्टूडेंट इन्फिनेटिव को देखकर इसका आंसर सेकेंड बोल रहे हैं उन सभी का बिल्कुल करेक्ट है। चलो नेक्स्ट आते हैं। A speech of welcome dash Aziz translated, who, what, whom या विच। ट्रांसलेट उसने क्या किया, ट्रांसलेट, अजीज ट्रांसलेटेड, उस स्पीच को अजीज ने क्या किया, ट्रांसलेट किया। किसको ट्रांसलेट किया? तो क्वेश्चन आपके रिलेटिव प्रोनाउन से है। रिलेटिव प्रोनाउन चेक करो जरा, कौन सा रिलेटिव प्रोनाउन आप बच्चे यूज करेंगे। बहुत ध्यान से देखो किस रिलेटिव प्रोनाउन का आप यूज करेंगे, बहुत ध्यान से करते चलेंगे सभी बच्चे, किस रिलेटिव प्रोनाउन का यूज होगा। अगर मैं बच्चों हु की बात करूं, बहुत ही अच्छे बच्चे, बिल्कुल सही है, जितने स्टूडेंट इसका आंसर फोर्थ बोल रहे हैं उन सभी का बिल्कुल करेक्ट है। अगर मैं हु की बात करूं, हु एक व्यक्ति के लिए आता है, एक पर्सन के लिए आता है, वहां बच्चों जहां हम किसी सब्जेक्ट की बात करते हैं, यानी कि सब्जेक्ट पर्सन के लिए आता है। और मैं व्हाट की बात करूं, व्हाट का यूज होता है जब आप किसी को कोई भी स्टेटमेंट दे रहे हो, कुछ भी बोल रहे हो, या फिर आप इंसिडेंट किसी घटना के बारे में बता रहे हो, देन आप यूज करते हैं आप बच्चे व्हाट का, ठीक है। और हुम का यूज होता है वहां बच्चों जहां ऑब्जेक्टिव केस होता है, और ऑब्जेक्टिव केस किसका होगा? पर्सन का, ठीक है। पर्सन ऑब्जेक्टिव है तो हुम आता है, ठीक है। और अगर आप बात करते हो व्हाट की, what is used for incident and statement, incident and statement. लेकिन हम यहाँ पर किसकी बात करें? एक स्पीच की बात करें। ट्रांसलेट क्या की है उसने? एक स्पीच को ट्रांसलेट किया है। And speech is a case of thing, किसी चीज के नाम की बात कर रहे हैं, तो वहां पर हम सब्जेक्टिव के लिए फॉर थिंग और एनिमल सब्जेक्ट के लिए थिंग और एनिमल के सब्जेक्ट के लिए आप यूज करेंगे हमेशा विच, ठीक है। तो जितने स्टूडेंट इसका आंसर विच बोल रहे हैं उन सभी का बिल्कुल करेक्ट है। चलो बहुत ही अच्छे बच्चे, नेक्स्ट आते हैं फोर्थ ब्लैंक के लिए, जरा चेक करो क्या होगा। Scott made a short dash which was applauded even before Aziz had been given the dash. अब रिस्पॉन्ड, रिजॉइन, रिप्लाई या फिर रिटॉर्ट, देखो जरा किसका यूज करोगे। रिटॉर्ट मतलब होता है जब कोई व्यक्ति आपको बहुत ज्यादा करारा जवाब देता है, जब कोई व्यक्ति आपको बहुत ही ज्यादा करारा जवाब देने का काम करता है। रिज्वाइन का मतलब समझते हो, जब कोई चीज फिर से जुड़ना चाहती है, ज्वाइन मतलब जुड़ना और रीज्वाइन मतलब फिर से जुड़ना, फिर से जुड़ना, फिर से जुड़ने की बात हो रही है। तो वहां पर Scott made a short dash which was applauded even before Aziz, उन्होंने उस पर क्या दिया, एक शॉर्ट सा रिप्लाई दिया। क्या दिया एक बच्चों, छोटा सा एक रिप्लाई दिया है ना। नेक्स्ट देखो जरा फिफ्थ ब्लैंक के लिए क्या यूज होगा। Even before Aziz had been given the dash to interpreted what he had said, कि जो उसने कहा ये उस चीज का क्या था, given that chance, probability, turning या फिर मोमेंट। ये उसको चांस ही तो मिला था इंटरप्रिटेट करने का, बिल्कुल सही है। जितने स्टूडेंट इसका आंसर चांस बोल रहे हैं उन सभी का बिल्कुल करेक्ट है, chance is the correct one. इतना क्लियर हो गया आप सभी बच्चों को, चलेगा। बहुत ही अच्छे बच्चे। इसके साथ आप बच्चे दो चीजों को बहुत ध्यान से समझेंगे आप सभी बच्चे, कि एक तो आप बच्चे रेगुलर क्लासेस लें, ठीक है। रेगुलर क्लासेस आपकी चलती हैं ssc bullet पे लाइव क्लासेस मॉर्निंग में 10 बजे चलती है आपकी लाइव क्लास, और इसके साथ साथ एक आपकी 1 बजे चलती है लाइव क्लास, और एक आपकी चलती है 3:15 पे। ये तीन लाइव क्लासेस आपकी रेगुलर रहती हैं ssc bullet पे। आप सभी बच्चे लाइव क्लासेस को ज़रूर लें। इसके अलावा एक बैच आपका ज़ीरो टू हीरो वाला बैच स्टार्ट हुआ है, जिसके अंदर बिल्कुल ज़ीरो से कराया जाएगा, आपको बेसिक से चीज़ों को कराया जाएगा। और उस क्लासेस को वो बच्चे लेना बिल्कुल भी ना भूलें जो बहुत टाइम से मुझे मैसेज कर रहे थे कि वो 2024 की तैयारी करना उन्होंने अभी शुरू की है और उनकी इंग्लिश जो है बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। तो स्पेशली वो क्लासेस उन स्टूडेंट के लिए जिनको इंग्लिश में कुछ भी नहीं आता है, क्योंकि उसमें बिल्कुल मैं बेसिक से चीज़ों को करा रही हूँ, तो आप सभी बच्चे उन क्लासेस को ज़रूर लें। सो आई होप आप सभी बच्चों को समझ आए होंगी चीज़ें। क्लासेस को ज़रूर लाइक और शेयर कर दिया करो अगर आपको क्लासेस अच्छी लगती हैं। बाकी क्लासेस रेगुलर लाइव क्लासेस लेते रहें आप मेरे साथ ssc bullet पे। सो, आज के लिए इतना रखें। So thank you student for this session. बाकी करते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है, चलेगा।